हलो फ्रेंड्स आएम मिनक्षी वेल्कम टो ओर डिजाइन फर्शन यूटूब चैनल आज मैं अपको डबल डाट में अलग-अलग डाट कैसे ट्रांस्पर करना है वो सिखा रहे हूँ यह जो हमने पहले बैसिक पोडिफलोप बनाया था इसमें हमने अल्रेडी यह डो डाट वाला डागरम किया था वही डागरम यूज़ करके हम आगे के डाट अलग-अलग करेंगे इसमें हमेशा जब भी आप यह डबल डाट का पाटन करोगे तभी अपको यह बेस डाट कॉमन रहेगा यह जो साइड सीम डाट है हमारा यही डाट हलग-अलग डाट में ट्रांस्पर हो जाएगा तो वह कैसे करना है वह दिखादी हो यह ऐसे दिखेगा आप कोई भी पाटन देखेंगे यह हमारा basic pattern है, यह किया है, इसके बाद यह जो है french dart में convert किया है, जो यह dart है यह फ्रेंज dart में convert किया, उसके बाद यही dart मैंने armhole में convert किया, यही dart मैंने side seam में convert किया, यही dart जो है यह shoulder tip में convert किया, इसके बाद यह mid shoulder में convert किया, यह जो है center front mid neck dart है, इसमें यहाँ जो हमारा side seam क यह डाठ आठे है जो यह अंरे वैस्त टाथ है चानल जेसे भन टाथ जो को परिया सब में आप देख değer तो प्षिंसλι है कि तो यह ठाट ऐसे बनाती की तेमत तो चल्खेल हमयों इसने हें कि दिए है कि भी नोग और दख पता इस साइट सिम टाथ है और इताट Мы इसमें और यही डाट हमें अलग-अलग डाट में कनवर्ट करना है, वो कैसे ट्रांसफर करना है वो में दिखा दियो, पहला हम लेंगे फ्रेंज डाट, फ्रेंज डाट के लिए पहले मैंने यह जैसे पेसिक है वैसे मैंने ड्रॉ करकी लिया है, अभी यही डाट मुझे फ्र यह पहला डाट हमने फ्रेंच डाट में कनवर्ट किया है और भी दुसरा डाट करेंगे यह बेसिक मैंने डाइग्राम पहले ट्रॉ करके कट करके लिया है दुसरा जो डाट है वो साइड सीम डाट है साइड सीम डाट सीधा यहां से इससे ड्रॉ करना है और यह कट करके यह ड करने के बाद यह इसमें ट्रांसपर करना है यह आप कट करके चिपका सकते हो या इसे भी चिपका सकते हो डबल डाट में हमेशा आपको बॉड़ी के उपर दो डाट लिखेंगे इसको डबल डाट करते हैं यह होगा है मेड आर मोल डाट अभी फूर जोलडर टीप डाट है इसके लिए पढ़ सिक जो डायग्राम है हो ड्रॉग करत करके लिया है यह शूलडर पॉइंट से बस पॉईंट तक जोडें गें और यहीं लाइन हम काट करेंगे, और užना साइच सीम दार्ट है यह हम इसमें ट्रांस्वर करेंगे, इस तरह से शोले टिप डार्ट तयार अभी फिप्त डाट जो है, वो मिड शोल्डर डाट है, इसके लिए भी पहले मैंने पाया बैसिक डाग्राम, जैसे वैसे ड्रॉ करके, कट करके लिया है, अभी इसमें शोल्डर का मिड निकालके इसमें जोडेंगे, और यह जो ड्रॉ किया है लाइं, वह इकटिक करेंगे, और यह साइड सीम वाला डाट क्लोज करेंगे, इस तरह से यह मिड शोल्डर डाट तैयार होया, अभी इस इक्स डाट जो है, वो मिड नेक डाट है, मिड नेक डाट के लिए पहले मैंने जैसे डाइग्राम था वैसे मैंने डेसिक बोडि ब्लॉक ट्रॉ करके लिया है, यह नेक है, नेक के सेंटर में यह बस पॉइंट जोडना है और कट करना है, और यह जो डाट है यह क्लोज करना है, हमेशा मैंने साइड सीम डाट ही क्लोज किया है, यह वेस डाट मेंने कॉमन रखा है, ऐसे ही रखा है, यह स्टीचिंग करते वद हमें यह डाट स्टीच करके लेना है। इस तरह से ये mid neck dart तहिया है, अब एक seven топ, जो है वो center front neck dart है. इसके लीए भी पहले मैंने asumya basic double dot वाला काुआ डागराम ढूँ करके लीया है। सेंटर-front neck johr के लेना है। अब यही бог lange jooh draw किया ने उक टर्मा है और aside same dart जो है वो close करना है । एक डाट जो है वो सेंटर फ्रंट बस लेवल डाट है यहां से यह बस पॉइंट तक जोड़ना है अभी यही लाइन जो ड्रॉक है वो कट करना है और इस साइड से जो डाट है वो फ्लोज करना है इस तरह से यह सेंटर फ्रंट बस लेवल डाट तयार हो गया यह नाइन डाट जो है वो सेंटर बस डाट है उसके लिए हमें सेंटर पॉइंट से यहां इसे डाट प्रॉप करके लेना है और कट करना है यह साइड सेंटर जो है वो फ्लोज करके लेना इस तरह से यह डाट यहां आपने टांस्पर कि इस तरह से तरे से स्लैश एंट मिथ濃त्न में अब दबल डाट कैसे हम चार्वर स्छृ करते वू मेंने अपको सीखाया है इस वीडियो को लाइक किजिए, शेर किजिए, सस्क्राइब किजिए, थैंक रूए।